आग्रा में इलेक्रिक स्कूटर की बढ़ती मांग को देखते हुए विजनगर पुलिस चौकी के पास स्थित इफ्लाइट शोरूम तेजी से लोग प्रिय हो रहा है यह शोरूम ना केवल विभिन प्रकार के एलेक्रिक स्कूटर की विस्तरत श्रंकला उपलब धिकराता है बलकि यह है आईसी एटी यानी इंटरनेशनल सेंटर फॉर आटोमोटिव टेक्नलोजी द्वारा प्रमानित भी है आईसी एटी सर्टिफिकेशन भारत में आटोमोटिव इंडस्टरी के लिए एक महत्वपूर मानक है जो वाहनों की गुनमत्ता, सुरक्षा और पर्यावलन अनुकूलता की पुष्टी करता है इसके साथ ही एफ्लाइट में आपको छोटे स्कूटर से लेकर लंबी दूरी तै करने वाले बड़े स्कूटर तक कई विकल्प मिलते हैं अब आपको इलेक्रिक दो पहिया वाहन खरीदने के लिए कहीं दूर जाने की आवश्यक्ता नहीं है विज़नगर पुलिस चौकी के पास इस्थित इफ्लाइट शोरूम इलेक्रिक दो पहिया वाहनों का एक प्रमुख शोरूम है शोरूम के विशेशता यह है कि यहाँ पर्याविरन के अनुकूल स्कूटर के फायती कीमतों में उपलब्ध है यहाँ शोरूम उन लोगों के लिए आदर्शु है जो बढ़ते इधन खर्च और प्रदूशन से बचने के लिए इलेक्रिक स्कूटर की ओर रुख कर रही है इफ्लाइट शोरूम को ICAT यानि International Center for Automotive Technology द्वारा प्रमानित किया गया है यह सर्टिफिकेशन भारत में Automotive Industry के लिए एक महत्वपूर मानक है ICAT प्रमानित के तहत इफ्लाइट में बेचे जाने वाले इलेक्रिक स्कूटर उच्छतम मानकों पर खरे उतरते हैं जिससे ग्रहकों को भरोसे मंद और सुरक्षित वहन मिलते हैं इफ्लाइट की जो शुरुवात की हमने 2021 में शुरुवात की क्योंकि लगातार पैट्रोल की कीमते बढ़ रही थी लोगों को बजट डिस्टर्ब हो रहा था उसको रेसोस्तों हुए हमने इसको इलेक्टिक स्कूटर का अपना मैनुफेक्चरिंग शुरू की हमें असेमली और मैनुफेक्चरिंग का अनुभब पिछले बेकर पचास साल से हम लोग इसी कारे को कर रहे हैं तो हम लोगों के लिए कोई इतना टफ नहीं था हमने इसकी जो भी कानुनी की प्रिकरिया होती है पूर्ण किया हमने अपने स्कूटर पे i-cad लिया जो कि i-cad जो होता है ओटो मॉवाइल लाइन में किसी भी टू-वीलर थ्री वीलर फॉर वीलर के लिए i-cad लेना अनुवारे होता है तोकि ये आपके वीकल की सुरक्षा मानक को तेह करता है उसको एपरूट करता है कि हमारे वीकल सभी सुरक्षा मानकों का अनुपालन करते हैं जिससे कि जो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं उनको किसी भी तरीके का कोई हानी ना हो इफ्लाइट शोरूम की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यहां छोटे हलके स्कूटर से लेकर लंबी दूरी तै करने वाले और उच्छ शमता वाले इलेक्रिक स्कूटर तक के कई विकल्प मिलते हैं यह सबी स्कूटर आधुनिक बैक्रि तकनीक से लेस होते हैं और ICAT सेर्टिकेशन होने के कारण इफ्लाइट शोरूम में बेचे जाने वाले स्कूटर ना केवल भारतिय मानकों के अनुरूप होते हैं बलकि यह सुरक्ष और पर्यावरना के प्रती भी समवेदन शील होते हैं यह प्रमानन खास तोर पर टूवीनर और फोरवीनर वाहनों के लिए बेहद महत्वपून है इफ्लाइट जो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स हैं यह 2021 में हमारी सोस थी कि हम कुछ नया स्टार्ट करें आगरा के लिए कि हम आगरा के लोगों को एक स्कूटर ऐसा दे पाएं जो उनकी आँ बन रहा है उसका कारण यह रहेगा सबसे अच्छ फाइदा कि उनको तुरंत सर्विस मिलेगी और वो ही हमारा सबसे में यूएसपी है एफ्लाइट में कि कस्टमर सर्विस को हम प्रारोटी पे रखते हुए सब चीजों को स्क्रीम लाइन करते हुए चलते हैं हमारा स्कूटर आइकेट अप्रूवड है आइक एक बहुत इंपोर्टेंट सर्टिफिकेशन है जो कि टू वीलर्स थ्री वीलर्स फोर वीलर्स सभी के लिए जरूरी है यदि आपको चाहिए कि आपको हां मुझे एक सर्विस अच्छी चाहिए और मैं एक ऐसे ब्रैंड से समझे कस्टमर के साफ से मॉडिफिकेशन दे पाए आज हम लोग 60 किलोमीटर से लेके 120 किलोमीटर तक का स्कूटर्स दे सकते हैं कि अगर आपके 60 किलोमीटर की रिक्वाइर्मेंट है तो हम आपके बजट के साफ से आपको होई चीज देंगे कि आपको अनेसरली जादा पे आपकों के बीच भरोसे मंदब्रांट बन चुका है इफ लाइट बहुत अच्छी है मैं 222 से यूज कर रही हूँ और यह बिलकुल सबकुछ अभी तक अच्छा है और भी मैं सबी भी इसको यूज कर रही हूँ तीन साल से से लगाता यूज कर रही हूँ बहुत सालों से हम यूज कर रहे हैं बहुत अच्छी है 2021 में यूज किया था हमने बहुत अच्छा मोडल है और नई भी खरीदने आया है फिर से हम बहुत अच्छा रहनिंग देती है बहुत अच्छा रिस्पॉन्स इसका एवरेज बहुत अच्छा है इसका इफलाइट ग्रहकों को उत्कृष्ट सेवाएं और वाहन खरीदने के लिए विश्वसनी अनुभव प्रदान करता है जो रीजनेबल रेट के साथ साथ गुर्वत्ता की भी गारंटी देता है सी न्यूज के लिए आयूशी गौड की रिपोर्ट